अध्याय तेरे फसय के पर्व से पहले जब येश्यू ने जान लिया के मेरी वो घड़िया पहुची है के जगत छोड़ कर पिता के पास जाओं तो अपने लोगों से जो जगत में थे जैसा प्रेम वो रखता था अंत तक वैसा ही प्रेम रखता रहा और जब शैतान शमौन के पुत्र यहूदा इसकरियोती के मन में ये डाल चुका था के उसे पकड़वाए तो भोजन के समय येश्यू ने ये जान कर के पिता ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है और मैं परमेश्वर के पास से आया हूँ और परमेश्वर के पास जाता हूँ भोजन पर से उठकर अपने कपड़े उतार दी और अंगोचा लेकर अपनी कमर बांधी तब परतन में पानी भर कर चेलों के पाउँ धोने और जिस अंगोचे से उसकी कमर बंधी थी उसी से पोँचने लगा जब वो शमून पतरस के पास आया तब उसने उससे कहा हे प्रभू क्या तू मेरे पाउँ धोता है येश्यू ने उसको उत्तर दिया कि जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता परन्तू इसके बाद समझेगा पतरस ने उससे कहा तू मेरे पाउँ कभी न धोने पाएगा ये सुनकर येश्यू ने उससे कहा यदि मैं तुझे नधूँ तो मेरे साथ तेरा कुछ भी साजा नहीं शमौन पत्रस ने उससे कहा ये प्रभु तु मेरे पाउं ही नहीं वरन हाथ और सिर भी धो दे येश्यू ने उससे कहा जो नहा चुका है उसे पाउं के सिवा और कुछ धोने का प्रयोजन नहीं परंतु वो बिलकुल शुद्ध है और तुम शुद्ध हो परंतु सब के सब नहीं वे तो अपने पकड़वाने वाले को जानता था इसलिए उसने कहा तुम सब के सब शुद्ध नहीं जब वे उनके पाउं धो चुका और अपने कपड़े पहन कर फिर बैठ गया तो उनसे कहने लगा क्या तुम समझे कि मैंने तुम्हारे साथ क्या किया तुम मुझे गुरु और प्रभु कहते हो और भला कहते हो क्योंकि मैं वही हूँ यदि मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पाउं धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पाउं धोना चाहिए क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी वैसा ही किया करो मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं और न भेजा हुआ अपने भेजने वाले से तुम तो ये बातें जानते हो और यदि उन पर चलो तो धन्य हो मैं तुम सब के विशय में नहीं कहता जिने ही मैंने चुन लिया है उन्हें मैं जानता हूँ परन्तु ये इसलिए है कि पवित्र शास्त्र का ये वचन पूरा हो कि जो मेरी रोटी खाता है उसने मुझ पर लात उठाई अब मैं उसके होने से पहले तुम्हें जताय देता हूँ कि जब हो जाए तो तुम विश्वास करो कि मैं वही हूँ मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि जो मेरे भेजे हुए को ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है ये बातें कहकर ये शुवात्मा में व्याकुल हुआ और ये गवाही दे कि मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। चेले ये संदे करते हुए कि वे किसके विशे में कहता है। एक दूसरे की ओर देखने लगे। उसके चेलों में से एक जिससे येशु प्रेम रखता था। येशु की छादी की ओर चुका हुआ बैठा था। तब शमौन पत्रस ने उसकी ओर सैन करके पूछा के बता तो वो किसके विशे में कहता है। तब उसने उसी तरह येशु की चादी की ओर चुक कर पूछा। हे प्रभू, वो कौन है। येशु ने उत्तर दिया। जिसे मैं ये रोटी का टुकड़ा दुबो कर दूँगा, वही है। और उसने टुकड़ा दुबो कर, शमौन के पुत्र यहुदा इसकरियोती को दिया। और टुकड़ा लेते ही, शैतान उसमें समाग तब येशु ने उससे कहा। जो तू करता है, तुरंत कर। परंतु, बैठने वालों में से किसी ने नहीं जाना कि उसने ये बात उससे किसलिए कही। यहुदा के पास थैली रहती थी। इसलिए किसी ने समझा कि येशु उससे कहता है कि जो कुछ हमें बर्ब के लिए चाहिए, वो मोल ले। या ये कि कंगालों को कुछ दे। तब वो टुकड़ा लेकर तुरंत बहार चला गया और रात्री का समय था। जब वो बहार चला गया तो येशु ने कहा, अब मनुष्य के पुत्र की महिमा हुई और परमेश्वर की महिमा उसमें हुई। और परमेश्वर भी अपने में उसकी महिमा करेगा, वरन तुरंत करेगा। हे बालको, मैं और थोड़ी देर तुम्हारे पास हूँ, फिर तुम मुझे धूंडोगे, और जैसा मैंने यहूदियों से कहा, कि जहां मैं जाता हूँ, वहां तुम नहीं आ सकते। वैसा ही मैं अब तुम से भी कहता हूँ, मैं तुम्हें एक नई आज्या देता हूँ, कि एक दूसरे से प्रेम रखो, जैसा मैंने तुम से प्रेम रखा है, वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो, यदि आपस में प्रेम रखोगे, तो इसी से सब जानेंगे, कि त तुम मेरे चेले हो शमौन पत्रस ने उससे कहा हे प्रभु तु कहा जाता है यिशु ने उत्तर दिया कि जहां मैं जाता हूँ वहां तू अब मेरे पीछे आ नहीं सकता परन्तु इसके बाद मेरे पीछे आयेगा पत्रस ने उससे कहा हे प्रभु अभी मैं तेरे पीछे क्यों नहीं आ सकता मैं तो तेरे लिए अपना प्राण दूँगा येश्यू ने उत्तर दिया क्या तू मेरे लिए प्राण देगा मैं तुझ से सच सच कहता हूँ कि जब तक तू तीन बार मेरा इनकार न कर लेगा मुर्ग बांग न देगा